हेलो गाइस, आप सभी का vivekvalley में हार्दिक स्वागत है। जब भी हमें कोई मेंटल या फिजिकली बीमारी होती है तब हम डॉक्टर के पास जाते हैं इसका इलाज कराने के लिए, पर दवा के साथ सही खान पान रखना जरूरी होता है ताकि आपको कोई बीमारी ना हो आगे चलकर। आज हम आपको इस वीडियो में पंद्रह बीमारी के लिए सही खान पान की जानकारी देने वाले हैं। पहला है सर्दी। जब भी आपको सर्दी हो तो आपको चार चीज़ों का सेवन करना जरूरी होता है, जैसे कि गाजर, अनानास, अदरक और लहसुन। इन चार चीज़ों का सेवन करने से सर्दी में बहुत जल्दी राहत मिलती है। दूसरा है headache. जब भी आपको सरदर्द हो तो आपको एप्पल, खीरा लेने से आपको सरदर्द में जल्दी राहत मिलती है। तीसरा है हाई बीपी। अगर आपको हाई बीपी है तो आपको बीट, एप्पल, खीरा, जिंजर का सेवन करना चाहिए, इससे आपको बीपी में जल्दी राहत मिलेगी। चौथा है आंख। आंखों में चश्मा ना आए या आंख की रोशनी हमेशा बरकरार रहे, इसलिए हमें गाजर का सेवन या फिर आपको इसका जूस लेना फायदेमंद हो सकता है। पांचवा है कॉन्स्टिपेशन। पेट ना साफ होने के कारण कब्ज जैसी बीमारी होती है, इसके लिए आप गाजर, सेब और ताज़ा पत्ता गोभी का सेवन कर सकते हैं। आप इसे खाने के साथ सलाद के रूप में लीजिए, जिसका आपको जल्दी असर देखने को मिलेगा। छठा है hangover. नशा करने के बाद जो हमें hangover होता है उससे निजात पाने के लिए एप्पल, गाजर, बीट, नींबू का सेवन करें, आपका hangover कम हो जाएगा। सातवां है nervousness, जिसे हम घबराहट कहते हैं। जब कभी भी आपको घबराहट जैसा महसूस हो तो आप गाजर और अनार खा सकते हैं या फिर इनका जूस निकाल कर पिए, इससे आपका घबराहट खत्म हो जाता है। आठवां है depression, उदास या गुस्सा। जब कभी भी आपको गुस्सा आ रहा हो या फिर चिड़चिड़े महसूस कर रहे होते हो तो आपको गाजर, एप्पल, पालक और बीट का सेवन करना चाहिए, इससे जल्द आप चिड़चिड़ेपन से दूर हो जाएंगे। नौवां है diabetes. Diabetes जैसी बीमारियों में खान पान का पूरा ध्यान रखें। आपको इसके लिए गाजर, पालक या हरी सब्जी खाएं, ऐसा करने से आपका diabetes control में रहता है। दसवां है asthma. Asthma जो कि फेफड़े की बीमारी होती है, इसके लिए आप गाजर, पालक, एप्पल, लहसुन और नींबू का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें अपने खाने के रूप में। ग्यारहवां है अर्थराइटिस। शरीर में कैल्शियम की कमी के कारण हमें अर्थराइटिस होता है, इसके लिए आप गाजर, अनानास, नींबू का सेवन करें, इससे आपके शरीर में कैल्शियम भरपूर मात्रा में मिलती है। बारहवां है kidney stone, जिसे हम पथरी कहते हैं। शरीर में पानी की कमी के कारण पथरी जैसी गंभीर बीमारी उत्पन्न होती है, इसके लिए आप संतरा, एप्पल, तरबूज, नींबू का सेवन करें। कोशिश करें आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे, खूब सारा पानी पिए। तेरहवां है स्ट्रेस या तनाव। स्ट्रेस या तनाव होना सामान्य बात है। यह तब महसूस होता है जब किसी स्थिति से निपटना मुश्किल हो जाता है। इसके लिए आपको केला, स्ट्रॉबेरी, नाशपाती का सेवन करना चाहिए। इसको खाते ही आप तनाव मुक्त महसूस करेंगे। चौदहवां है फैटिग, थकान। पोषण की कमी, लंबे घंटों तक निरंतर काम करना, दिमाग पर हमेशा दबाव या पूरी नींद न ले पाने के कारण भी महसूस होता है और व्यक्ति थका हुआ महसूस करता है।
ऐसे में आपको गाजर, बीट्स, ग्रीन एप्पल, लेमन और पालक लेना चाहिए। पंद्रहवा है खट्टी डकार, जिसे हम indigestion कहते हैं। खराब दिनचर्या, रात को सही से नींद न लेना, ज़्यादा अनहेल्दी जैसा तला भुना या जंक फ़ूड अधिक मात्रा में लेना आपके पाचन क्रिया पर बुरा असर डालता है। ऐसे में आपको अनानास, गाजर, नींबू और मिंट का सेवन करना चाहिए, जो कि जल्द ही आपको राहत देगा। दोस्तों, वीडियो के अंत में आपसे यही कहना चाहूँगा कि रोजाना अपने डाइट में एप्पल, नींबू, गाजर को शामिल करें। ये सभी चीज़ें हमारे बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड कराती है, जो कि बीमारियों से लड़ने में हमें सक्षम बनाती है। ऐसे ही रोचक वीडियो को देखने के लिए vivekvalley को जरूर सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.